वेल्कम टू इंदोरी जाइका आज हम बना रहे हैं मटर पनीर इसे बनाने के लिए हमें चाहिए 200 ग्राम पनीर, दो बड़े चमज मावा, कुछ मखाने इनका हम ग्रेवी के लिए पाउडर बनाएंगे, प्याज हरी मिर्च अद्रग लहसुन का पैस्ट, दो बड़े टमाटर की प्यूरी, कुछ मटर, खड़ा मसाला, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, गरम मसाला और नमक स्वादा नुसाल, हमारा तेल गर्म हो चुका है, हमने इसमें सबसे पहले खड़ा मसाला डालेंगे, अब प्याज का पैस्ट, हम इस पैस्ट को हल्का ब्राउन होने तक गुनेंगे, हमारे पैस्ट बुन चुके हैं, अब हम इसमें तमाटर की प्योरी डाल देंगे, इसे भी हम इसमें मिक्स कर देंगे, हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है, इसमें दो छोटी चमच लाल मेर्च पाउडर, आदी चमच हल्वी पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला डालेंगे, इसे हम मिक्स कर देंगे, इस ग्रेवी को हम 10 से 15 मिल्ट तक भूनते रहेंगे, जब तक इसका तेल अलगना हो जाएं, हमारी ग्रेवी, आप पेल चोड़ने लगी है, हम इसमें मावा भी मिक्स कर देंगे, हम मावे को 2 मिन तक इसमें मिक्स होने देंगे, उसके बाद हमने ये मखाने का पाउडर बना लिया है, ये भी इसमें मिक्स कर देंगे, अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे, पानी डालकर हम इसमें अच्छे से मिक्स कर देंगे, इसमें थोड़ा सा नमक, आपके स्वात के अनुरूप, अब हम इसमें अपने बटर भी मिक्स कर देंगे, जो कि पहले से हमने बॉइल किये थे, आप देख रहे हैं, हमारी ग्रेवी तैयार हो चुकी है, अब हम इसमें अपना पनीर भी मिक्स कर देंगे, मटर पनीर डालने के बाद हम इसे 2 मिलीट तक पकने देंगे, उसके बाद सर्व करेंगे, हमारा गर्मा गरम मटर पनीर तैयार है, इसे हम पराठे, नान, रोटी या चावल के साथ खा सकते हैं, आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो, तो इसे लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब करें,